Hello प्यारे दोस्तों, कैसे हाल चाल है आपके? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर अच्छे नहीं हैं तो आज की वीडियो देख के डेफिनेटली अच्छे होंगे। आज हम बहुत ही प्यारे से मुद्दे पे बात करने वाले हैं। ये है हमारा SAKHI SAHELI SESSION, जो मुझे लगता है कि मैं बहुत लंबे समय के बाद करने वाली हूँ। SAKHI SAHELI SESSION में हम ऐसे ही रैंडम चिट चैट करते हैं। जो भी मैंने एक अद्धी गल पता है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। मैं बहुत ही ज़्यादा कोई थेरेपिस्ट नहीं हूँ, मुझे बहुत सारी चीज़ों का नहीं पता है, पर मेरी आदत है कि जब मैं किसी चीज़ से गुज़रती हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि मैं उसकी तह तक जाऊँ, रिसर्च करूँ कि मेरे साथ ऐसा क्या हुआ है और इसको बेटर करने के लिए मैं क्या कर सकती हूँ। सो, जो वो दो चार चीज़ें मुझे पता है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। काफ़ी समय हो गया है कि हमने SAKHI SAHELI SESSION शूट नहीं किया है। उसकी क्या वजह है? क्योंकि हम व्यस्त थे एंड then हम उदास थे, आपको पता होगा अगर आप मेरे व्लॉग्स को देखते हैं तो। एंड कल मैंने ना इंस्टाग्राम पे मुझे ना किसी मेरी दोस्त ने बहुत ही प्यारा सा मैसेज, वॉइस मैसेज किया और उसने कहा कि प्लीज़ SAKHI SAHELI SESSION करा करें क्योंकि उससे हमें बहुत मदद मिलती है और कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिलता है। एंड वैसे मुझे इसके बारे में काफ़ी मैसेजेस आते हैं इंस्टाग्राम पे, पर फिर मैंने लगा कि यार या कई बार पता क्या होता है कि आप किसी और से बात नहीं कर सकते बहुत सारे मुद्दे के बारे में, बहुत सारी चीज़ें मेरे जैसे बंदे के साथ डिस्कस कर सकते हैं जिसका दूसरे बंदे के साथ कोई ताल्लुकात नहीं है और मैं दूसरे बंदे को नहीं बताऊंगी, मैं सीक्रेट रख सकती हूँ और आपकी हेल्प कर सकती हूँ। वैसे मेरे अपने बहुत ज़्यादा पंगे चलते रहते हैं, तो जो भी उसमें से मैंने सीखा है आपको बताती हूँ। तो बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि आप इतना खुश कैसे रहते हैं, पॉजिटिव कैसे रहते हैं, प्लीज़ हमें भी बताएं। सो मैं हमेशा मैं हमेशा पॉजिटिव नहीं रहती हूँ, बहुत समय मैं दुखी होती हूँ। You know हम हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे समय आते हैं जब आप उदास फील करते हैं। वो बहुत सारे रीज़न्स की वजह से हो सकता है। आपकी कोई रिलेशनशिप प्रॉब्लम चल रही है या फिर घर में कोई बुरा माहौल है या आपने अपना कोई बहुत ही करीबी खो दिया है या फिर आप बुली हो रहे हैं वर्क प्लेस पे या अपने पढ़ाई वाली जगह पे या आपकी सेहत अच्छी नहीं है। बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं जिसकी वजह से आप लो फील कर सकते हैं। सो लो फील करना आ, कोई बहुत बड़ी गल नहीं है, it's okay. हम इंसान हैं, हम बहुत उदास होते हैं बहुत बार। एंड मैं बहुत ज़्यादा उदास होती हूँ बहुत बार क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा सोचती हूँ, लाइक मैं ओवर थिंक करती हूँ सिचुएशंस को। कई बार बहुत छोटी सी चीज़ होती है, मैं सोच सोच के उसको बहुत बड़ा कर देती हूँ एंड then मैं रियलाइज़ करती हूँ कि ये तो चीज़ अभी हुई भी नहीं है, अगर होगी तब देखा जाएगा। एंड होता है इस चीज़ का जब मुझे रियलाइज़ होता है कि वरी करने की कोई फ़ायदा नहीं है, वरी आपको सिर्फ बीमारी देती है।
एंड अनहैप्पीनेस देती है। और अगर आप घर की हैप्पीनेस हैं, जैसे मैं मेरे घर की हैप्पीनेस हूँ, और जिस दिन मैं उदास होती हूँ तो मेरा घर सारा उदास हो जाता है। मेरे हस्बैंड को भी वो एनर्जी मिल जाती है, मेरे बच्चे को भी, मेरे घर का माहौल बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव एंड बुरा हो जाता है। सो मेरा खुश रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सारे सारे बंदों की हेल्थ के लिए। सो हो सकता है आप भी अपने घर की जान हो और आपका खुश रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके घर के लिए भी और आप आपके अपने लिए भी। सो मैं आपके साथ तरीके शेयर करूँगी कुछ जिसको फॉलो करके आप अच्छा फील कर सकते हैं। सो सो, अगर आप बहुत ज़्यादा उदास हैं और आपके पास करने के लिए बहुत सारी बातें हैं और आप किसी दोस्त के साथ डिस्कस नहीं कर सकते हैं तो प्लीज़ आप फेसबुक पे एक सीक्रेट पेज बनाएँ। अगर आप किसी को बताना नहीं चाहते हैं तो जो भी आपका कंसर्न है उन ग्रुप्स को फॉलो करें और उन ग्रुप्स पे अपने दिल की सारी जहर या पड़ास जो भी आपके अंदर भरा हुआ है निकल के रख दें। तो वहाँ पे बहुत प्यारे लोग होते हैं, वो आपको बताएँगे कि आप सही सोच रहे हैं या गलत सोच रहे हैं। इससे आपको अपने जैसे सोचने वाले बहुत सारे और लोग मिल जाएँगे जिससे आपको बहुत हेल्प होगी। और आपका जो कंसर्न है या आपका जो दुख है जिसकी वजह से आप लो फील कर रहे हैं वो आपको अकेले नहीं है। ऐसे नहीं है धरती पे एक ही बंदा जिसको ये चीज़ हुई है, बहुत सारे सिमिलर आपको केसेस आराम से मिल जाएँगे और बहुत सारे लोगों के पास सोल्यूशन भी हो सकता है। या आपको फिर you know calm down कर सकते हैं कि don't worry ये बड़ी चीज़ नहीं है या कुछ भी, या पर आपका हील होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको कोई ऐसी दुख है जो आप किसी को बता के हल्का फील कर सकते हैं तो प्लीज़ बताएँ। अपने अंदर से निकाल दें, क्योंकि अंदर रखेंगे तो ज़्यादा बुरा है आपके लिए, आपकी सेहत के लिए। क्योंकि जब हम चीज़ें दबा के रखते हैं ना, एंड ऑफ the day वो कि डिजीज़ बन के ही बाहर आती हैं। तो प्लीज़ चीज़ें दबा के मत रखें। सो अगर किसी दोस्त से बात कर सकते हैं तो ज़रूर से करें, अगर नहीं कर सकते हैं तो कोई ग्रुप ज्वाइन कर लें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, पर्सनल मैसेजेस करें उनको, you know बातचीत करें, निकाल दें। अगर आप थेरेपिस्ट ढूंढ सकते हैं, थेरेपिस्ट ढूंढना हर एक के बस की बात नहीं होती क्योंकि काफ़ी महंगा सौदा है। सो ग्रुप्स काफ़ी हेल्प करते हैं। अगली चीज़ है कोई म्यूज़िक सुने। म्यूज़िक बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। म्यूज़िक कुछ भी हो सकता है, कोई अच्छा रोमांटिक म्यूज़िक, कोई स्पिरिचुअल म्यूज़िक, कोई रिलीजियस म्यूज़िक जिसको सुन के आपको काम फील हो, अच्छा फील हो। एंड म्यूज़िक uh, आपकी ज़िंदगी में दोबारा से हैप्पीनेस लेके आएगा। ज़रूर से ट्राई करना। अगर आपका लाइक डांस करने का मन नहीं है ना, लाइक भंगड़े वाला म्यूज़िक सुनने का मन नहीं है, तो रिलीजियस म्यूज़िक सुन सकते हैं या फिर कुछ भी uh, धुन सुन सकते हैं, लाइक uh, कोई काम म्यूज़िक, कोई स्पिरिचुअल मेडिटेशन म्यूज़िक, बहुत सारे म्यूज़िक मिल जाएंगे आपको यूट्यूब पे। सो आप कोई ना कोई म्यूज़िक सुने ताकि आपका ध्यान अपने लो फीलिंग से हट के कहीं और चला जाए। अगली चीज़ है, अगर आपके पास कोई प्यारा बंदा है, आपका दोस्त है कोई, आपके पेरेंट्स, उनको हग करें। हग करने से बहुत अच्छा फील होता है। जब आप स्किन टू स्किन टच करते हैं ना तो ऐसे हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं जो आपको हैप्पी करते हैं, काम करते हैं। तो जो भी आपकी चिंताएं हैं वो दूर हो जाती हैं। कटो कट दस पंद्रह सेकेंड्स के लिए ना हग ही करें। मुझे हिम्मत को हग करना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उससे ना मैं बहुत हैप्पी फील करती हूँ और डिफरेंट एनर्जी आ जाती है। सो किसी को हग करें, आपको अच्छा फील होगा।
अगली चीज़ है अपना कुछ पसंदीदा फूड खाएं, क्योंकि you know food हमें बहुत खुशी देता है। फूड खा के हम थोड़ा हैप्पी सा फील करते हैं कि ओ यम यम यम। सो ऐसा कुछ जो आपका खाने के लिए मन कर रहा है वो खाएं, या फिर आप अपने लिए अच्छी सी कोई चाय बना सकते हैं, कोई ग्रीन टी, हर्बल टी या अदरक वाली चाय। चाय की चुस्कियों के साथ रिफ्लेक्ट करें कि ये जो सिचुएशन है इसकी तीन चीज़ें सोचें कि जो आपकी सिचुएशन है उसको रिज़ॉल्व करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, कैसे रिज़ॉल्व की जा सकती है ये प्रॉब्लम, उसके तरीके लिख सकते हैं कि मैं बातचीत करके रिज़ॉल्व कर सकता हूँ या मैं येस और नो बोल सकता हूँ, कैसे रिज़ॉल्व कर सकते हैं। दूसरा है कि अगर ये चीज़ रिज़ॉल्व नहीं होगी तो उसका क्या बुरा से बुरा क्या हो जाएगा, वो डिसाइड कर लें कि रिज़ल्ट ये निकल जाएगा। सो उससे आपको ना पता चल जाएगा कि रिज़ॉल्व करने के लिए मुझे ये स्टेप लेने हैं, अगर मैं रिज़ॉल्व नहीं करूँगा तो ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ये हो जाएगा। तो पता लगेगा कि यार इन्नी कोई गल नहीं है जितना मैं सोच रहा हूँ, अगर होगी भी तो देखी देखी जाएगी, चिंता नहीं करनी है आपको। अगला है कि नेचर में जाएं, थोड़ा बाहर समय स्पेंड करें, आ, अकेले जाएं, कानों में म्यूज़िक लगा लें, कोई अच्छा सा स्पिरिचुअल, एंड वॉक करें एंड ग्रेटिट्यूड दिखाएं कि आप ज़िंदा हैं, अलाइव हैं एंड बाहर कितना सोहना मौसम आ, एंड जो जो चीज़ें आपके पास है उसके लिए ग्रेटिट्यूड दिखाएं। आपको पता चलेगा कि जो चीज़ के बारे में आप सोच रहे हो वो शायद इतनी बड़ी है नहीं, पर जो चीज़ें मेरे पास हैं वो बहुत ज़्यादा बड़ी हैं। बाहर जाके जब आप समय स्पेंड करते हैं ना, बहुत अच्छा फील होता है। बाहर की जो एनर्जी है वही डिफरेंट है, नेचर में स्पेशली। अगर आपके पास कोई प्यारी सी पार्क है, पार्क में जाएं, ग्रीनरी के पास जाएं, अगर कहीं पे पंछी हैं सो उनके पास समय स्पेंड करें, बहुत अच्छा लगेगा आपको। You know जब आप लो फील करते हैं ना और ये स्टेप लेने के लिए आप तैयार हैं, सो यस, जब आप लो फील करते हैं और ये स्टेप्स लेने के लिए आप तैयार हैं तो that mean आप बदलना चाहते हैं और आप हैप्पी रहना चाहते हैं। इस समय पे आप रिकनेक्ट कर सकते हैं कुछ ऐसे पुराने दोस्तों के साथ जिसके साथ आपको बहुत अच्छा लगता था, क्योंकि कई बार क्या है कि आपके कुछ दोस्त हैं बहुत ही प्यारे जिसके साथ आपने काफ़ी समय से बात नहीं की है और उनके साथ रिकनेक्ट करें, उन्हें अपने दिल के बात बताएं। अगर आप इतना ज़्यादा कनेक्टेड नहीं है, वैसे उनके साथ फ़न समय स्पेंड करें, उन्हें कॉल करें, बहुत अच्छा लगेगा आपको। एंड अगली चीज़ है राइट it down, लिख लें जो भी आपके दिमाग में चल रहा है ना वो सारा कुछ लिख के निकाल लें अपने दिमाग से एंड बहुत अच्छा लगेगा। और अगर आपको लिखने की आदत है तो आपने कुछ पीछे कुछ समय पहले लिखा होगा जो वो पढ़ें, लाइक साल पहले आप क्या सोचते थे, क्या लिखा है आपने, या फिर कुछ भी नोट्स या कोई पुराने खत या कुछ भी जो भी आपके पास रिटन मटेरियल पड़ा है ना, तो आपका ध्यान डाइवर्ट हो जाएगा उस तरफ, उन चीज़ों की तरफ, और आपको लगेगा कि यार ये जो मेरी ज़िंदगी की प्रॉब्लम है या ये जो कंसर्न है वो टेम्परेरी है और मैं ऐसे हूँ नॉर्मली मेरे दिनों में मैं ऐसा फील करती हूँ। सो, अगर आपको लिखने की आदत नहीं है तो प्लीज़ लिखने की आदत डाल लें, बहुत अच्छी आदत है वो।
क्योंकि मैं जिस दिन अच्छा फील नहीं ना करती हूँ तो मैं पुरानी डायरीज़ जब खोल के देखती हूँ बहुत मज़ा आता है कि तब मैं क्या करना चाहती थी और जब जिस सिचुएशन में अब मैं हूँ, कितना मज़ेदार है। मैंने सोचा भी नहीं था कि ऐसे ऐसे मेरी ज़िंदगी चलेगी। सो बहुत अच्छी आदत है लिखने की। एक तो आपके दिमाग से चीज़ें निकल जाती हैं और एक जब आपको रिफ्लेक्ट करने की ज़रूरत पड़ती है तो आप उनको देख के सारा कुछ you know रिवाइव कर सकते हैं कि वाह अच्छा ऐसा है। लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगी कि आप कोई फ़न एक्टिविटी प्लान करें अपने दोस्तों के साथ या अपने साथ या कुछ भी क्रिएटिव करें। अगर आपको क्रिएटिविटी का इंटरेस्ट है ना, अगर आप पेंट करते हैं या कुछ डीआईवाई करते हैं तो आप बहुत अच्छा फील करते हैं। या फिर अगर आपको गार्डनिंग का शौक़ है, जब आप सब्जियां उगाते हैं, मिट्टी में समय स्पेंड करते हैं या कुछ भी you know hobbies होती है ना, वो बहुत अच्छा सुकून देती हैं आपको, वो करें। और किसी दिन बिना कुछ प्लान किए स्पॉन्टेनियस कुछ करें जिसमें आपका रूटीन नहीं हो और आप बस चले जाएं, लॉन्ग ड्राइव पे चले जाएं या कुछ भी अचानक से you know कई बार क्या होता है कि जब हमने चीज़ें प्लान नहीं की होती और हम कुछ फ़न एक्टिविटी करते हैं बिना प्लान किए हुए अचानक से, वो बहुत अच्छी मेमोरीज़ बन जाती हैं उन चीज़ों की। कुछ ऐसा करें। एंड गाइज, ये जो चिंताएं हैं ना, ये टेम्परेरी हैं और ये हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा है। कोई भी आपको चिंता आती है, कोई डिजीज़ आती है, कुछ भी होता है ना, ये हर कुछ हमें सिखाने के लिए आता है। हर एक चीज़ के पीछे एक लेसन ज़रूर छुपा हुआ होता है। आपका किसी के साथ ब्रेकअप हो गया है, आपका रिलेशनशिप इशू चल रहा है, ये सारी चीज़ें आपको कुछ ना कुछ टीच कर रही हैं। सो इन सारी चीज़ों के पीछे छुपे हुए एक मैसेज को ज़रूर देखें कि इससे मुझे सीखने के लिए क्या मिल रहा है। अगर आपको पता चल रहा है कि आपको सीखने के लिए क्या मिल रहा है तो आपको वो दुख ज़्यादा दुख नहीं लगेगा, क्योंकि आपको पता है कि आपने कितनी अच्छी चीज़ लर्न की है इससे। सो यस, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको अब थोड़ा अच्छा फील हो रहा होगा, लो नहीं फील हो रहा होगा। अगर नहीं फील हो रहा है, जो मैंने चीज़ें बताई हैं, अभी भी आप लो हैं तो जो चीज़ें मैंने बताई हैं वो ज़रूर से फॉलो करें और बाहर जाके ज़रा सन में समय स्पेंड करें। मैं मिलूँगी आपको नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और बिल्कुल मत भूलें दोस्तों, you guys are beautiful the way you are. Stay happy, confident and strong. We guys can do any freaking thing. All you have to do is think about it and take action. That's it. Easy peasy lemon squeezy. Bye. And also guys, अगर आप कोई SAKHI SAHELI SESSION का टॉपिक है आपके पास जो चाहते हैं हम उस पर बातचीत करें, तो उसे please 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 comment bar में ज़रूर से छोड़ना। और ये टिप्स आपको कैसी लगी ये भी मुझे ज़रूर से बताना। Bye, love you guys so much.